नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। टमाटर के ए टू जेड खेती की जानकारी वाले इस सीरीज में हमारा ये नौवां भाग चल रहा है। नौवे भाग तक हमने बहुत सारी जानकारी तो आपको दे दी है। अगर आपने वो आठवें भाग तक कोई भी वीडियो नहीं देखा है तो पहले आठ भाग देख के आएगा, फिर नौवे भाग को देखेंगे तो आपको बहुत कुछ अच्छी तरीके से समझ में भी आएगा। तो ए टू जेड खेती के इस सीरीज में आज हम डिसीज कंट्रोल के बारे में बात करने वाले। तो टमाटर के खेती में जितने भी डिसीज आते हैं उनके प्रकार, उनके अनुसार हम उनका ट्रीटमेंट का भी यहाँ पे सॉल्यूशन आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम विल्ट की। तो विल्ट विल्ट दो प्रकार के होते हैं, एक तो फंगल विल्ट होता है, एक बैक्टीरियल विल्ट होता है। लेकिन उससे पहले यही जान लेते हैं कि यार विल्ट के जो सिम्टम होते हैं वो कैसे होते हैं। तो जैसे कि विल्ट विल्ट का जो पौधा होता है आपका टमाटर का, वो एकदम से सूख जाता है और ऐसा नहीं कि आपका शेंडामर हो गया या फिर डायबैक हो गया, उसके अंदर क्या होता है ऊपर से धीरे धीरे करके सूखता जाता है पौधा, लेकिन विल्ट के अंदर एकदम से अचानक से पूरा का पूरा पौधा बैठ जाता है, तो उसे आप विल्ट कहते हैं। तो विल्ट के दो प्रकार होते हैं, एक फंगल विल्ट और दूसरा होता है बैक्टीरियल विल्ट। तो ऐसी सिचुएशन में आपको विल्ट पहचानना कैसा है ये अगर आपको जानना है तो आपको क्या करना है, ये स्टेम का पार्ट जो भी है उसे कट कर लेना है। मतलब ऐसा स्टेम का जो भी हिस्सा है उसे कट कर लेना है और इस कट किए हुए टुकड़े को आपको एक ट्रांसपेरेंट ग्लास के अंदर, यानी कि पारदर्शक जो भी ग्लास है उसके अंदर पानी डालकर उसके अंदर डुबोना है। अगर इसमें से चिपचिपा पदार्थ अगर आपको दिखाई दे निकलता हुआ तो समझ लेना कि ये बैक्टीरियल वाला विल्ट है। अगर चिपचिपा पदार्थ अगर नहीं निकलता है और आपको विल्ट के सिम्टम ऊपर की तरफ दिखाई दे रहे हैं तो समझ लेना कि ये फंगल वाला विल्ट है। तो फंगल वाले विल्ट को अलग तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाता है और बैक्टीरियल वाले विल्ट को अलग तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो यहाँ पे पहले तो आइडेंटिफिकेशन करना आना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कई बार आपके खेत में बैक्टीरियल विल्ट होता है और आप फंजीसाइड का ही ड्रेंचिंग कर बैठते हो, या फिर फंगल विल्ट होता है और आप बैक्टीरियासाइड का इस्तेमाल करते बैठते हो। तो यहाँ पे आप कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। हालाँकि विल्ट के ऊपर हमारा एक डिटेल में एक टू अच्छा वाला वीडियो आ, मतलब डिटेल वाला वीडियो बन चुका है, फिर भी यहाँ पे हम शॉर्टकट में आपको जानकारी दे देते हैं। तो ऐसे में अगर कुछ लोग कहेंगे कि यार मेरे को समझ नहीं आता, वेल्डामाइसिन का ड्रेंचिंग करे या रोको का ड्रेंचिंग करे, जैनेट प्लस आपके लिए अच्छा है, वैलिडा और आपका रोको थायोफिनेट मिथिल दोनों एक साथ मिल जाते हैं, तो जैनेट प्लस आपके लिए एक अच्छी दवाई यहाँ पे निकल के आती है। तो कॉन्टेक्ट में सबसे पावरफुल दवाई मिलती है आपको ब्लू कॉपर, तो ब्लू कॉपर का ड्रेंचिंग भी कर सकते हो एक एकड़ के लिए एक किलो के हिसाब से, या फिर आप कॉपर सल्फेट मोरचूद उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी आप आधे से एक किलो का एक किलो तक इस्तेमाल कर सकते हो ड्रेंचिंग के लिए। कॉपर सल्फेट से भी या फिर ब्लू कॉपर से भी आपका फंगल और बैक्टीरियल विल्ट कॉन्टेक्ट एक्शन में कंट्रोल हो जाता है। लेकिन असल में देखा जाए तो ये समस्या आती ही क्यों है, तो ये समस्या आने की असल में वजह है वाटर लॉगिंग कंडीशन। अगर आपके टमाटर की खेती के अंदर अगर आपने वाटर लॉगिंग कंडीशन बना दी या फिर नेचुरली बन गई तो और आप ऊपर से आपकी ज़मीन अगर हेवी सॉइल है, हाई वाटर होल्डिंग कैपेसिटी वाली ज़मीन है, तो वहाँ पे विल्ट आने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। ये इसका एक उपाय होगा। एक सेकंड वाला ऑप्शन ऐसा होता है कि विल्ट के लिए आंध्र प्रदेश हो गया या फिर मध्य प्रदेश के बॉर्डर के ऊपर कुछ किसानों ने इसका जुगाड़ के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं, वो ग्राफ्टेड सीडलिंग का इस्तेमाल करते हैं। ग्राफ्टेड सीडलिंग मतलब टमाटर के ग्राफ्टेड पौधे, नीचे जंगली बैंगन होता है और ऊपर आपकी टमाटर की वैरायटी ग्राफ्ट की जाती है, उसे ग्राफ्टेड टोमेटो कहते हैं। तो इस ग्राफ्टेड टोमेटो के अंदर नीचे की तरफ जंगली बैंगन का पौधा होने से, जंगली बैंगन के पौधे का जड़ होने से उसके अंदर कुछ भी विल्ट का समस्या नहीं आता है और यहाँ पे प्रॉब्लम बिना केमिकल के सॉल्व हो जाती है। ऊपर से प्रोडक्शन बढ़ता है वो अलग से। हालांकि इन पौधे के रेट दस रुपए, आठ रुपए, नौ रुपए भी हो सकते हैं। आपके एरिया में कितना है मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। तो इसके बाद आता है प्रॉब्लम रिंग रॉट का। क्या होता है, गर्मियों के मौसम में बारिश से पहले जो भी किसान प्लांटेशन करते हैं उनको इसकी समस्या सौ प्रतिशत आती आती है। उन्नीस बीस हो या फिर कुछ कम प्रतिशत में, ज्यादा प्रतिशत में रिंग रॉट की समस्या आए बिना रहती नहीं है। तो रिंग रॉट होता क्या है, तो जब आप पौधा लगा देते हो गर्मी के मौसम में बारिश से पहले, टमाटर के प्लांटेशन होने के बाद क्या होता है कि वो पौधा हवा की वजह से ऐसा घूमने के कारण और यहाँ पे जब बगल में स्टेम के बगल में दरारें पड़ने की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा पौधा घिसता रहता है। उस घिसने के कारण यहाँ पे एक ब्लैक कलर की रिंग बन जाती है, जिसे आप रिंग रॉट भी कह सकते हो। तो रिंग रॉट का ट्रीटमेंट देने के लिए एक सिंपल वाली बात है, आप बाविस्टीन हो गया, रोको हो गया, कोई भी फंजीसाइड का ड्रिंचिंग अगर करते हो प्रिवेंटिव के तौर पे, जमीन में नमी पर्याप्त मात्रा में भी होनी चाहिए। तो ऐसी सिचुएशन में आप फंजीसाइड का ड्रिंचिंग करते हो तो आपके रिंग रॉट का भी कंट्रोल यहाँ पे अच्छी तरीके से हो जाता है। यहाँ पे ब्लाइट का बात करते हैं, ब्लाइट के तीन प्रकार होते हैं, एक आपका फंगल होता है और एक बैक्टीरियल होते हैं। तो बैक्टीरियल विल्ट का प्रकार नहीं है, लेकिन फंगल विल्ट का अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट, ऐसे दो प्रकार है। एक अर्ली ब्लाइट जो कि नाम की तरह अर्ली आता है, इसको अगेती भी कहते हैं हिंदी में, और एक आता है लेट ब्लाइट, तो इसको पछेती भी कहते हैं। तो ये झुलसा रोग भी इसे हिंदी में कहते हैं, तो हम इसको ब्लाइट के नाम से ही यहाँ पे संबोधित करने वाले। और तीसरा आता है आपका बैक्टीरियल ब्लाइट। तो इन तीनों की पहचान अगर आप अच्छे से कर पाए तो आपके लिए ये ब्लाइट जो भी एक बड़ी समस्या है टमाटर की खेती के अंदर, वो वो आपको नहीं आने वाली है। तो टमाटर की खेती के अंदर ब्लाइट का आइडेंटिफिकेशन ही पहले तो जरूरी है, फिर बाद में उसका कंट्रोलिंग जरूरी है। तो अर्ली ब्लाइट के सिम्टम कैसे होते हैं? अगर आपके टमाटर के पत्तियों के ऊपर बड़े-बड़े वाले पीले रंग के धब्बे दिखाई दे तो समझ लेना कि यार वो आपका अर्ली ब्लाइट है। एक खुले मौसम में एक पर्याप्त मात्रा में अगर ह्यूमिडिटी हो और बारिश ना हो ज़्यादा, तो ऐसे सिचुएशन में अर्ली ब्लाइट आपके फसल के अंदर, टमाटर के फसल के अंदर आ जाता है। लेट ब्लाइट कब आता है? जब ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो, ज़्यादा गर्मी होती होगी आपके एक प्लॉट के अंदर, तब आपके फसल के अंदर बारिश हो गई या फिर कुछ ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो गई, तो उसके कारणवश आपके फसल के अंदर लेट ब्लाइट आता है। लेट ब्लाइट का इंफेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है और उसके सिम्टम बहुत दिनों के बाद, यानी कि लगभग सात दिनों के बाद आपको आंखों से दिखाई देते हैं, इसीलिए इसको लेट ब्लाइट भी कहा जाता है। तो लेट ब्लाइट के सिम्टम बहुत लेट आते हैं, इसलिए ये जल्दी पहचान में ना आने के कारण सबसे ज्यादा नुकसान करता है और तेज गति से नुकसान करता है। अभी लेट ब्लाइट आप पहचानोगे कैसे? तो लेट ब्लाइट को पहचानना बहुत आसान बात है। आपके पत्तियों के ऊपर अगर जैसे हमने पहले पीले धब्बे बोले अर्ली ब्लाइट के लिए, तो वैसे ही काले बड़े बड़े वाले धब्बे अगर आपको पत्तियों के ऊपर दिखाई दे तो समझ जाना कि ये आपका लेट ब्लाइट है, काले रंग के बड़े धब्बे। और यहाँ पे उस काले रंग के बड़े धब्बे के अंदर यहाँ का कंट्रोलिंग भी समझ लेंगे, पहले हम इसके सिम्टम समझ लेते हैं। तो बैक्टीरियल ब्लाइट कैसे पहचानना है? तो लेट ब्लाइट की तरह अगर बारीक बारीक आकार के आपको काले रंग के स्पॉट आपके पत्तियों के ऊपर दिखाई दे, स्टेम के ऊपर दिखाई दे, तो समझ लेना यार कि ये आपका बैक्टीरियल ब्लाइट है। तो यहाँ पे आपने अभी समझ लिया कि अर्ली ब्लाइट का सिम्टम, लेट ब्लाइट का सिम्टम और बैक्टीरियल ब्लाइट का सिम्टम। अभी हम क्या करेंगे, अर्ली ब्लाइट के ऊपर जो जो दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है उनके बारे में बात करेंगे। तो अर्ली ब्लाइट के ऊपर आप जितने भी जोल ग्रुप के जितने भी फंजीसाइड है वो सभी काम करते हैं। आपका सिस्टम भी इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से काम करता है, जिसके लास्ट में जोल नहीं आता है, माइक्रोब्यूटेनिल। तो झोल हेक्साकोनाजोल हो गया, आपका क्वांटाफ हो गया, टेबुकोनाजोल हो गया, टेट्राकोनाजोल हो गया, डोमार्क हो गया, तो इस तरीके से टेबुकोनाजोल हो गया, फॉलिक्योर हो गया। तो इस तरीके से जितने भी जोल ग्रुप के फंजीसाइड है वह सभी के सभी अर्ली ब्लाइट के ऊपर कार्य करते हैं। यहाँ पे मैं आपको डिसीज मैनेजमेंट के बारे में अगर बता दूं तो कोई भी फसल हो दुनिया की, टमाटर छोड़ के, टमाटर तो है ही, लेकिन टमाटर छोड़ के कोई भी फसल हो या फिर कोई भी डिसीज हो, जो भी दवाइयाँ होती है अगर सौ टका उनका फायदा अगर उठाना है आपको तो आपको प्रिवेंटिव में काम अच्छा रखना पड़ेगा। डिसीज आने के बाद उसको सौ प्रतिशत क्योर करने वाली दवाई मार्केट में अवेलेबल नहीं, उसको ठीक करने वाली दवाई मार्केट में अवेलेबल नहीं, इतना पावर नहीं होता है। रोग आने के बाद हम उसे सिर्फ दबा के रख सकते हैं। तो यहाँ पे prevention is better than cure, इस वर्ड को भूलना नहीं है। इसका हिंदी में मतलब यह होता है कि रोग आने से पहले कार्य करो, वही आपके लिए अच्छा है। तो ये झोल ग्रुप का फंजीसाइड हम अर्ली ब्लाइट के लिए इस्तेमाल करेंगे।
लेट ब्लाइट के लिए हम कौन सी दवाइयाँ इस्तेमाल करेंगे? देखो, यहाँ पे एक बात नोटिस कराना चाहता हूँ कि जो भी जोल ग्रुप के फंजीसाइड है वो सस्ते में बढ़िया तरीके से आपको मिल जाते हैं। इसीलिए मैं खुला मौसम जो होता है उसमें भी डिसीज आते हैं, अर्ली ब्लाइट हो गया तो वहाँ पे पाउडर मिल्ड्यू हो गया, तो उसके लिए जोल ग्रुप के फंजीसाइड सस्ते में बेटर है, इसलिए उसका ज़्यादा टेंशन नहीं आता। लेकिन बारिश के मौसम में फसल को हैंडल करते वक्त जो लेट ब्लाइट का जो प्रेशर रहता है वो एक तरफ रहता है और उसकी दवाइयों का खर्चा वो दूसरी तरफ रहता है। तो लेट ब्लाइट की जो दवाइयाँ है, आपका डायमेथोमॉर्फ हो गया जो कि आपका एक्रोबैट, एक्रोबैट कंप्लीट झैम्प्रो के अंदर आता है, आपका इक्वेशन प्रो आता है, कर्जेट आता है जिसके अंदर साइमोक्सानिल नामक कंटेंट है, आपका मेलोडियो आता है, ये प्रोहालिकार्ब, तो मेलोडियो भी अच्छे से काम करता है, सेक्टिन है, कॉपर है, एमिस्टार वगैरह जो भी स्ट्रॉबेरी ग्रुप से जो भी फंजीसाइड आते हैं वो क्या करते हैं, फसल की सेहत को बढ़ाकर वो जो रोग है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, ना कि रोगों के ऊपर डायरेक्ट हमला करते हैं। तो इसीलिए आपको यह बात ध्यान में रखनी है कि जो फाइटोटॉनिक वाली जो दवाइयाँ है, खासकर स्ट्रोबिलुरिन, उनका इस्तेमाल करते वक्त इतना बात आपको ध्यान में रखना है कि ये हंड्रेड परसेंट तो लेट ब्लाइट के ऊपर काम नहीं करने वाली। अगर लेट ब्लाइट का इन्फेक्शन आपको समझना है तो इस तरीके से समझो कि रात को अगर बारिश हो गया, रात की जो बारिश रहती है वो लेट ब्लाइट के लिए बहुत खतरनाक रहती है। तो जिस दिन रात को बारिश होती है तो उसके सात दिन बाद देख लेना आपको पत्तियों के ऊपर काले रंग के धब्बे दिखाई देंगे। लेट ब्लाइट के ऊपर हमारा डिटेल वीडियो बन चुका है, आप चाहो तो उसमें भी डिटेल वाली जानकारी जान सकते हैं। तो इस तरीके से लेट ब्लाइट के ऊपर आपके डाउनी मिल्ड्यू वाले ही फंजीसाइड काम करते हैं, लगभग वही फंजीसाइड इसके ऊपर भी कार्य करते हैं। तो बैक्टीरिया साइड का इस्तेमाल हम बैक्टीरियल ब्लाइट को कंट्रोल करने के लिए करेंगे। तो नीचे से वेल्डा हो गया, तो ऊपर से भी आप वेल्डामाइसिन का इस्तेमाल कर सकते हो, इंडोफिल कंपनी का बैक्टीरिया नाशक का इस्तेमाल कर सकते हो। फ्लावरिंग स्टेज में भी अगर यह रोग आ गया बैक्टीरियल ब्लाइट, तो आप लिक्विड बोर्डेक्स मिक्सचर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरीके से स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का भी बीच बीच में इस्तेमाल करते रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से टमाटर की खेती के अंदर आप बैक्टीरियल ब्लाइट को कंट्रोल करने के लिए अलग अलग तरीके की दवाइयों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इनके ऊपर डिटेल में वीडियो बन चुका है, मैंने बहुत सारा उसका कवर किया, लेकिन जो लाइफ साइकिल है वो ज़्यादा कवर नहीं कर पाया, तो प्लीज़ ब्लाइट का भी वीडियो आप देख लेना। तो ये इसके बाद आपके टमाटर के फसल के अंदर आती है समस्या रॉट की। तो टमाटर के जो फल रहे थे वो सड़ने की जो समस्या आती है बारिश के दिनों में, रॉट की समस्या सबसे ज़्यादा होती है। तो ये जो रॉट होता है, ये जो सड़ने के कारण या उसी को ही सड़न कहते हैं, तो ये फल जो सड़ने के कारण वो जो क्वालिटी खराब हो जाती है और आपका मार्केट में लॉस होता है, तो वो अगर आपको नहीं होना चाहिए तो उसके लिए आपको ड्रेंचिंग बहुत ज़रूरी है। कोई भी फंजीसाइड हो, यहाँ पे आपने एक बात नोटिस किया होगा कि बहुत सारे रोगों के ऊपर ड्रेंचिंग ही काम करती है फंजीसाइड का। जैसे कि हमने विल्ट के ऊपर बोला, सेकंड रिंग रॉट के ऊपर भी बोला, थर्ड अभी रॉट के ऊपर बोल रहे हैं, फ्रूट रॉट, इसको हम फ्रूट रॉट कहते हैं, फलों के अंदर आने वाली सड़न को फ्रूट रॉट कहते हैं। तो फ्रूट रॉट के लिए भी आपको अलग अलग टाइप के फंजीसाइड का इस्तेमाल कर सकते हो, रोको का इस्तेमाल कर सकते हो, बाविस्टीन हो गया, आपका कॉन्टाप हो गया, ताकत हो गया, मैं आपका एलिएट हो गया, रेडोमिल हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग फंजीसाइड का भी आप रॉट को फल सड़न को रोकने के लिए इस्तेमाल फल सड़न को रोकने के लिए आप फंजीसाइड का इस्तेमाल ड्रेंचिंग के सहायता से कर सकते हैं। तो ड्रेंचिंग के बारे में हमने कौन से पार्ट में क्या बताया है कि आपको 30 दिन के अंतराल में करना है, वो कौन सा वाला पार्ट था मुझे comment में बताएँ। इससे मुझे पता चलेगा कि हमारी इस सीरीज को कौन सीक्वेंस के सहारे देख रहे हो। अगर आप बीच में ही यह वीडियो देख रहे हो तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, आपने पहले आठ पार्ट देखे होंगे तो ही आपको ये जानकारी अच्छी तरीके से समझ में आएगी। तो प्लीज वो वाले वीडियो देख के आएगा अगर किसी ने देखे नहीं होंगे। तो इसके बाद आता है लिप कर्ल। तो लिप कर्ल वायरस आपने सुना ही होगा इसका नाम। तो ये लिप कर्ल वायरस जो होता है तो ये बहुत खतरनाक चीज है, क्योंकि एक बार ही यह आ गया तो जाता नहीं है और इसको कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल होता है। लिप कर्लिंग यानी कि पत्तियाँ टेढ़ी मेढ़ी होने का कारण होता है, दो तरीके के कारण हो सकते हैं, या फिर व्हाइट फ्लाई सफेद मक्खी का भी अटैक हो सकता है, या फिर आपका वायरस होता है वो भी अटैक कर सकता है। तो पहला तो आपका व्हाइट फ्लाई का ही अटैक होता है, उसके बाद आपका वायरस का बहुत ज़्यादा अटैक हो जाता है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ों का ख्याल रखना है कि पत्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत और रब बना के रखना है। सिलिकॉन हो गया, कुमानिल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते रहोगे, कॉपर जो आपके लिक्विड बोर्डेक्स मिक्सचर के जरिए जाता रहेगा वो पत्तियों को रब बना के रखता है। तो इस तरीके से आप पत्तियों को रब बना के रखोगे। और सेकंड, अगर आप अपने टमाटर की फसल के अंदर व्हाइट फ्लाई का कंट्रोल समय पे करते रहोगे तो आपको ये जो लिप कर्ल वायरस की जो समस्या है वो बिल्कुल नहीं आने वाली। तो लिप कर्ल वायरस के लिए आपको व्हाइट फ्लाई का कंट्रोल कैसे करना है ये अगले पार्ट में तो हम जानने वाले। तो इसके बाद आता है आपका सन बर्निंग। तो ये सन बर्निंग कब होता है? खासकर ये ठंड के मौसम में होता है जब कोहरा पड़ने की शुरुआत हो जाती है। तो सन बर्निंग मतलब क्या होता है, जैसे हमने पांचवी कक्षा में देखा है कि एक हिंग, एक भींग लिया, उस भींग के नीचे एक कागज रख देते हैं और उस कागज के ऊपर ये जो सूरज की रोशनी है ये इकट्ठा कर लेते हैं। तो ये सूरज की रोशनी इकट्ठा होने पर यहाँ पे जलने लगता है, तो ये कागज जलने लगता है। तो ये कागज जलने लगता है तो इसमें क्या होता है, सूरज की रोशनी एक साथ इकट्ठा होती है। यही बात हमारे फल के अंदर भी हो जाती है। जब आपका टमाटर का फल, जब आपका टमाटर का फल आपके पौधे के ऊपर रहता है तब क्या होता है, सुबह जो कोहरा पड़ता है तो उस कोहरे में क्या होती है, जो बूंदे पानी की बूंदे वो आपके फलों के ऊपर रहती है और सूरज की रोशनी जो भी इस बूंदों पे गिरती है तो ये भींग की तरह क्या करती है, इस सेंटर वाले पॉइंट को जला देती है और जलने के बाद वहाँ पे आपको सनबर्न दिखाई देता है। तो अगर ये सनबर्न आपके फ़सल के अंदर ना हो तो आपको आपके टमाटर के फ़सल के फलों की त्वचा को मज़बूत रखना होगा, जिसके लिए कैल्शियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, फास्फोरस का सही बैलेंस आना आपको बहुत ज़रूरी है। टॉनिक का कम से कम इस्तेमाल करें, एंटी स्ट्रेस ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें तो आपको सन बर्निंग की प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो उसमें ग्रीन मिरेकल हो गया, सिलिकॉन हो गया, सियाप्टन हो गया, तो इस तरीके के अलग अलग प्रोडक्ट का इस्तेमाल आप सनबर्न को रोकने के लिए भी कर सकते हो। इसके बाद आता है फ्लावर ड्रॉपिंग का समस्या। क्या होता है टमाटर की खेती के अंदर ये फ्लावर ड्रॉपिंग की भी एक समस्या है। क्या होता है कि जो भी आपका टमाटर के अंदर जो भी फूल लगता है उस फूल के डंठल के ऊपर एक पीला रंग का फंगस आपको दिखाई देता है, जिसके कारण भी फ्लावर ड्रॉपिंग होता है। तो ये पीला रंग का फंगस दो कारणों से आता है। एक तो फंगस के कारण आता है, जिसके लिए हम ड्रेंचिंग करेंगे कोई भी फंजीसाइड का, और दूसरा जो आता है वो स्ट्रेस के कारण, तनाव के कारण। जो आपने सनबर्न के लिए जो जो दवाइयाँ हमने बताई, सिलिकॉन आपका सियाप्टन हो गया, ग्रीन मिरेकल, उसी का इस्तेमाल अगर इस प्रॉब्लम के लिए भी आप इस्तेमाल करोगे तो स्ट्रेस से अगर आपके फल फूल टूटकर अगर नीचे गिर रहे तो वहाँ पे वो टूटना बंद हो जाएगा। तो तीसरा कारण यह हो सकता है कि आपके जो टमाटर का जो आप पौधा देख रहे हो उस पौधे के अंदर और फल और फूलों के अंदर जो रेशो रहता है, कहाँ पे जोर ज्यादा लगाना है। हम इस पत्तियों के डंठल को और स्टेम को क्या कहेंगे, जड़ों को क्या करेंगे, वेजिटेटिव ग्रोथ कहते हैं, और फल और फूल को हम कहते हैं रिप्रोडक्टिव ग्रोथ। जब वेजिटेटिव ग्रोथ के ऊपर फसल का ध्यान ज्यादा रहता है, यानी कि जड़ों के ऊपर, स्टेम के ऊपर, पत्तियों के ऊपर ज्यादा रहता है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, पत्तियों की ग्रोथ ज्यादा दिखाई देती है और फल और फूलों के ऊपर ध्यान कम होने से भी फलों का या फिर फूलों का डंठल मजबूत ना बनकर उसके ऊपर ज्यादा फोकस ना होने के कारण वो टूट के नीचे गिरता है। तो अगर ये भी समस्या आपके फसल के अंदर होगी तो वहाँ पे आपको लिहोसिन का इस्तेमाल करके वेजिटेटिव ग्रोथ को रोककर रिप्रोडक्टिव ग्रोथ यानी कि फल और फूल को बढ़ावा देना चाहिए, जिससे फ्लावर ड्रॉपिंग आपकी आसानी से रुक जाएगी। तो इस तरीके से टमाटर के ए टू जेड खेती वाले इस सीरीज के अंदर हमने डिसीज मैनेजमेंट देख लिया। आ, कल हमारा इंसेक्ट मैनेजमेंट होगा ए टू जेड खेती के अंदर। परसों आपके सवाल जवाब होंगे, जो भी आपने पूरे के पूरे सीरीज के अंदर जितने भी सवाल पूछे उनके सवालों के जवाब आपको परसों मिल जाएँगे। तो ये सीरीज आपको कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अगर आप सपोर्ट करेंगे तो अगली वाली सीरीज कौन सी लाने इसके ऊपर भी हम विचार करेंगे, क्योंकि ये सब मेहनत आप ही के लिए है। तो एक और बात यहाँ पे मुझे कहनी है कि जल्द से जल्द अगर आपने इस चैनल के ऊपर 10 लाख सब्सक्राइबर अगर कंप्लीट करा दिए तो इससे भी ज़्यादा वर्ल्ड क्लास लेवल की जो भी जानकारी है वो आपको मैं फ्री देने वाला हूँ। लेकिन उसके लिए आपको एक एक आपको छोटा सा टारगेट है आप लोगों के लिए, आप अगर दिल से करोगे तो ये भी बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।